अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो में आपको सिर्फ हम टीवी पर दिखाए जाने वाले सुपर हिट ड्रामास के बारे में बताया जाएगा। ये सुपर हिट ड्रामे अगर अभी तक आपकी वॉच लिस्ट का हिस्सा नहीं है तो फ़ौरन से बेशतर इनको देखने के लिए ज़रूर वक्त निकालिए। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल ओ रंगरेज़ा। ओ रंगरेज़ा को पाकिस्तानी सुपर hit drama होने का एहसास हासिल है। इस ड्रामे में एक लड़की की अपनी माँ से नफ़रत और बाप की गर्लफ्रेंड से मोहब्बत दिखाई गई है। ड्रामा तहरीर किया साजिकुल ने और इसके हिदायतकार हैं काशिफ निसार। इस ड्रामे का मरकज़ी किरदार एक लड़की है जिसका नाम सस्सी है। सस्सी ख़याम सानी नामी एक शायर की बेटी है। ये किरदार सजल अली ने बहुत खूबसूरती और महारत से अदा किया है और अवाम में काफ़ी मकबूलियत का हामिल है। मगर सस्सी की सच्ची और हैरान कुन कामयाबी ये है कि अपनी ज़बान बयां से वो एक किरदार है, एक कहानी है, एक सोच है। इसका बाप एक फ़िल्म की हीरोइन से मोहब्बत करता है और सस्सी की नज़र में इसका बाप इसका आइडियल है। सस्सी की माँ एक खामोश सी, सहमी हुई सी घरेलू औरत है और सस्सी की पुरज़ोर कोशिश और तमन्ना यही है कि वो अपनी माँ जैसी हरगिज़ ना हो। जो मोहब्बत उसकी माँ उसके बाप से करती है, सस्सी को इस तरह की मोहब्बत से कोई लगाव नहीं। बादशाह और ग़ुलाम की मोहब्बत उसके नज़दीक बेकार है। ड्रामा सीरियल सबात। सबात एक सुपर हिट सीरियल था जिसमें आप देख सकेंगे कि किस तरह एक डोमिनेंट गर्ल दूसरों को कंट्रोल करती है। ड्रामे की कहानी ज़िंदगी की सबसे बड़ी हकीकत की दास्तान है, कुछ भी अबदी नहीं रहता। इस ड्रामे की कहानी एक अमीर ख़ानदान के गिर्द घूमती है। मिराल फरीद एक जवान पुरजोश लड़की अपनी ज़िंदगी और ख़ानदान से मुतालिक हर चीज़ को अपने इक़्तिदार में रखना चाहती है। ख़ास तौर पर अपने भाई हसन फरीद को भी अपने काबू में रखना चाहती है। ड्रामा की कास्ट में मावरा हुसैन, सारा खान, सीमी राहिल, सैयद मोहम्मद, अहमद जानज़ेब, अब्बास अशरफ अवान, उस्मान मुख्तार, आमिर गिलानी, जवेरिया कामरान, मौसम अली ख़ान, लैला ज़ुबैरी और दीगर शामिल हैं। ड्रामा सीरियल रकीब से। रकीब से में आपको सच्ची मोहब्बत नज़र आएगी जो 27 साल गुजरने के बाद भी वैसी ही तरोताज़ा और पाकीज़ा होती है। रकीब से की मेगा कास्ट में पाकिस्तानी टेलीविज़न के बड़े नाम हदीका कियानी, नुमान एजाज़, सानिया सईद और इकरा अजीज़ भी शामिल हैं। एम डी प्रोडक्शंस की पेशकश रकीब से का साउंड ट्रैक हदीका कियानी ने ही गाया है। हदीका ने यह गाना सिर्फ गाया ही नहीं बल्कि कंपोज भी किया है। रकीब से के ऑफिशियल गाने के बोल हदीका कियानी की वालदा ने तहरीर किए हैं। ये ड्रामा छोटे छोटे जज्बात की अक्कासी करता है। ये सिर्फ हीरो हीरोइन की रोमानवी कहानी नहीं बल्कि इसका प्लॉट बाकी कहानियों से ख़ासा मुख्तलिफ है।
ड्रामा सीरियल तुम हो वजह। तुम हो वजह हम टीवी का सुपरहिट सीरियल है। ड्रामा हवस, झूठ, धोखाधड़ी और मकाफ़ात अमल की कहानी है। ड्रामे की कहानी ज़मीन एजाज़ की है, जबकि डायरेक्शन साइमा वसीम की है। वजह तुम हो मंसूर अहमद, गफूर और मंसूर के छोटे भाई मुराद अहमद के घरानों से जुड़ी हुई एक कहानी है। मंसूर अहमद का घराना इनकी अहलिया साहिबा, बेटियां चंदा और सितारा और बेटे ज़ैन और बाबर एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और ये एक आम सा खुशहाल मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ रखने वाला ख़ानदान है। लेकिन चंदा की एक गलती ने सब कुछ बिखेर कर रख दिया। एक ऐसी गलती जिसने ना सिर्फ पूरे ख़ानदान को झंझोड़ कर रख दिया, बल्कि इनके ख़ानदान को मज़मूम मंसूबे और साथ ही रंजिश रखने वाले मफाद परस्तों के सामने भी बेबस कर दिया है। ड्रामा सीरियल प्यार के सदक़े। प्यार के सदक़े एक सुपरहिट ड्रामा है जिसकी कास्ट भी हाई लेवल की है, जिसमें युमना ज़ैदी और बिलाल अब्बास मरकज़ी किरदार निभा रहे हैं। ये ड्रामा निजी चैनल से ऑन एयर है। इस ड्रामे की कहानी अब्दुल्ला, इसकी मां मंसूरा बेगम और इसके सौतेले बाप सरवर आकिल, जो कि इंतहाई मक्कार और लालची फितरत का मालिक है, के गिर्द घूमती है। सरवर आकिल ने मंसूरा बेगम की जायदाद पर कब्ज़ा कायम रखने की गर्ज़ से इस ख़ानदान की सारी बागडोर अपनी मुट्ठी में रखी हुई है। अब्दुल्ला की ज़िंदगी के तमाम फैसले भी उसी की मर्ज़ी के मोहताज हैं। सरवर आकिल अब्दुल्ला की हर बात को बिला वजह तनकीद का निशाना बनाता है। वो पढ़ाई के साथ साथ ज़िंदगी के हर मैदान में पूरी तरह से नाकाम है। नाकामियों और सरवर आकिल की बिला वजह तनकीद ने अब्दुल्ला को हकला और एतमाद से आरी इंसान बना दिया है, जो अपने हर फैसले को शक की निगाह से देखता है। ड्रामे की कहानी उस वक्त एक दिलचस्प मोड़ लेती है जब अब्दुल्ला अपनी मोहब्बत में नाकामी के बाद ड्रामाई अंदाज में एक ऐसी लड़की से शादी कर लेता है जिस पर सरवर आकिल की नज़र थी, और यहीं से धोखे फरेब और साजिशों का नया सिलसिला शुरू होता है। इस ड्रामे की हिदायत फ़ारूक रिंद की है, जबकि ये कहानी ज़ंजबील आसिम शाह की तहरीर करदा है। ड्रामा सीरियल रक्स बिस्मिल। रक्स बिस्मिल हम टीवी का सुपरहिट ड्रामा सीरियल है। कहानी मुख्तलिफ नज़रियात से ताल्लुक़ रखने वाले दो किरदारों और इनकी मोहब्बत की मुफाहमत के गिर्द घूमती है। साथ ही साथ हमारे माशरे में मौजूद ऐसे ख़ानदान के गिर्द घूमती है जो ख़ानदान के बाहर रिश्ता करना अपनी अना के ख़िलाफ़ समझता है। रिश्ता चाहे कितना ही बाजोड़ हो, बात ख़ानदान ही में जोड़ी जाती है और सच्ची मोहब्बत हाथ मलती रह जाती है। पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री की मारूफ अदाकारा ज़ारा शेख ड्रामा रक्स बिस्मिल में पहली बार टीवी स्क्रीन पर नजर आईं, जबकि मेन रोल में इमरान अशरफ और सारा खान थे। ड्रामा सीरियल बादशाह बेगम। बादशाह बेगम हम टीवी की सुपरहिट ड्रामा सीरियल है। बादशाह बेगम शाही मलका का लक़ब था। मुमताज़ महल जो शाहजहाँ की मलका थी, खातून अव्वल होने की हैसियत से अमूर मुमलकत को चलाने के फ़राइज़ सर अंजाम दिया करती थीं।
ये लक़ब उनकी हैसियत को दूसरों से मुमताज़ करता था। सबसे पहले बादशाह ज़हीरुद्दीन बाबर ने ये खिताब माहम बेगम को दिया। यूँ ये खिताब मलका के नाम से ज़्यादा मकबूल हुआ। ड्रामे में ज़ारा नूर अब्बास ने बादशाह बेगम का रोल निभाया है। बादशाह बेगम के मुसन्निफ़ ने हमारे शऊर के तार बहुत हसीन तौर से हिलाए हैं और बताया है कि जैसे तारीख़ दानों ने तारीख़ के साथ जानबूझकर बुरा सलूक किया है, यूँ ही हम भी जानबूझकर इसको दोहराए चले जा रहे हैं, क्योंकि सच की रोशनी से आंखें कहीं चुंधिया ना जाएँ। बादशाह बेगम भतीजों को शादी करने की इजाज़त नहीं देती। भाई की शादी मर्ज़ी से ख़ानदान में करवाती है कि अगली बादशाह बेगम ख़ानदान के खून से पैदा होनी चाहिए, लेकिन भाइयों के घर बेटे पैदा हो जाते हैं और एक भाई बगावत में शहर जाकर शादी कर लेता है। शहरी बीवी से दो बेटियां जहां आरा और रोशन आवर पैदा होती हैं, जो ख़ानदानी गद्दी की वारिस हैं। ड्रामा सीरियल संगे माह। संगे माह का शुमार भी हम टीवी के सुपरहिट ड्रामास में होता है। ये ड्रामा दो ख़ानदानों के बीच में तसादम की तस्वीर खींचता है। गुलिस्तान खान का ख़ानदान एक रईस और एक इज्जतदार ख़ानदान है, जबकि सैफुल रहमान को नाई और मोची के ख़ानदान का समझा जाता है। दोनों के दरमियान एक झगड़ा हुआ है कि सैफुल रहमान ने गैरत की वजह से गुलिस्तान खान के बेटे को कत्ल कर दिया है और अब सैफुल रहमान की बीवी गुलिस्तान खान से माफ़ी मांगना चाहती है कि वो इसके शौहर की जान बख्श दे। ड्रामे को बहुत अच्छा लिखा गया है और तमाम अदाकारों की कारकर्दगी भी बहुत शानदार है। साथ ही साथ इस ड्रामे में ख़वातीन के साथ होने वाली ज़्यादतियों को भी उजागर किया गया है। ड्रामे में दिखाया गया है कि कैसे ख़वातीन को खामोशी और बेज़बानी की ज़िंदगियाँ गुजारने पर मजबूर किया जाता है और यही इनका मुकद्दर बन जाता है। ड्रामा सीरियल हम तुम। हम तुम हम टीवी का सुपरहिट ड्रामा सीरियल है। ड्रामा सीरियल हम तुम की कहानी दो पड़ोसियों के घरों के गिर्द घूमती है, जिनमें से एक घराना केमिस्ट्री के प्रोफेसर कुतुबुद्दीन यानी अदनान जाफ़र का है, जिनकी बेगम का नाम उल्फत यानी अर्जुमंद रहीम है, जो कि एक परेशान हाल औरत है। जबकि कुतुबुद्दीन साहब के वालिद का किरदार बहुत ही मज़ाहिया है, वो एक टिकटॉकर का किरदार अदा कर रहे हैं। सब उनको दाऊद हैंडसम के नाम से जानते हैं, जबकि उनका नाम सफ़ीउद्दीन यानी मोहम्मद अहमद है। प्रोफेसर कुतुबुद्दीन साहब की असल परेशानी की वजह उनकी तीन बेटियां हैं। उनको बेटे की शदीद ख्वाहिश थी। खैर, उनकी तीनों ही बेटियां बहुत ज़्यादा पढ़ाकू हैं। बड़ी बेटी माहा यानी सारा खान, मंझली बेटी नेहा यानी रमशा खान और छोटी बेटी साशा यानी अनुषा रानिया खान है। दूसरे घराने में भाई आदम यानी अहद रज़ा मीर, जो कि कुतुबुद्दीन साहब के इंतहाई लाडले और चहीते स्टूडेंट हैं, और उनके भाई सरमद यानी जुनैद खान, जिनके अंदर एक सुबह लड़की की तमाम खूबियाँ मौजूद हैं। वो अपने पढ़े लिखे लेकिन बेरोज़गार वालिद सुल्तान यानी फरहान अली आगा के साथ रहते हैं, जो छोटे मोटे जुए खेलने के आदी हैं, जबकि उनकी बेगम इंतहाई शरीफ खातून है हलीमा सुल्तान यानी मुनस्सा आरिफ, जिनको चीज़ें भूलने की बीमारी है।
इस घर में हलीमा की एक बेवा माँ भी साथ रहती हैं, तमन्ना बेगम उर्फ़ नानो यानी उस्मा बेग, जिनका ऑनलाइन मैरिज ब्यूरो है। और मज़े की बात यह है उनके मैरिज ब्यूरो से होने वाली ज़्यादातर शादियां तलाक से ख़त्म हो जाती हैं। इस घराने को मुकम्मल करती है मार्शल आर्ट की तालिबा मिली यानी आइना आसिफ, जो कि घर में लड़कियों की कमी की वजह से अक्सर औकात मुज़क्कर और मुअन्नस का फ़र्क भूल जाती है। इन सब के साथ आपको नॉन स्टॉप फ़न मिलेगा जिसने ड्रामे को सुपरहिट बना दिया। ड्रामा सीरियल परिज़ाद। परिज़ाद हम टीवी पर नशर होने वाला सुपर डुपर हिट सीरियल है। ड्रामे की कहानी किसी एक सिमत नहीं बल्कि गुजरते लम्हात के साथ जिस तरह एक आम इंसान की ज़िंदगी करवटें बदलती है, उसी तरह ड्रामे के अहम किरदार की ज़िंदगी को हकीकी रंग दिया गया है। आमतौर पर ड्रामों में ज़िंदगी के मखसूस मकसद के हुसूल को दिखाया जाता है। हम टीवी पर नशर होने वाला ड्रामा सीरियल परिज़ाद के मुसन्निफ़ और ड्रामा निगार हाशिम नदीम है, जो इससे कबल रक्स बिस्मिल और खुदा और मोहब्बत जैसे ड्रामे लिख चुके हैं। ड्रामे में अहमद अली अकबर, मिशाल खान, सबूर अली, उशना शाह और उर्वा हुसैन के अलावा ड्रामा सीरियल परिज़ाद में नुमान एजाज़ के किरदार को भी बेहद सराहा गया। ड्रामे की कहानी सांवले रंग के शख्स परिज़ाद के गिर्द घूमती है, जो बहुत ज़हीन, शरीफुल नफ्स और सोच फ़िक्र रखने वाला है, लेकिन बेरहम ज़माने के तंज़ ताने को बर्दाश्त करने और अपनी एहसास महरूमी का मुकाबला करने के लिए अल्फाज की शतरंज खेलता है। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन, जो कि हम टीवी सुपरहिट ड्रामास पर मुबनी था। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।